नमस्कार, स्वागत है आपका News World India में। मैं हूँ आपके साथ भारती सिंह। हरियाणा, हिमाचल, केरल में बर्ड फ्लू के खतरे को देखते हुए अब मेरठ में भी पशु चिकित्सा विभाग की ओर से सतर्कता बढ़ा दी गई है। जिला प्रशासन की तरफ से सभी एहतियाती कदम उठाए गए हैं। डीएम ने भी आदेश दिए हैं कि इसे लेकर रैंडम चेकिंग की जाए ताकि किसी भी खतरे को टाला जा सके। सभी को शासन की गाइडलाइन की का सख्ती से पालन करना होगा। फिलहाल मेरठ में खतरे जैसी कोई बात सामने नहीं आई है, लेकिन एहतियात रखते हुए अभी माइग्रेंट बर्ड्स को लेकर हस्तिनापुर सेंचुरी को बंद कर दिया गया है। जिले में 29 पोल्ट्री फार्म हैं, जहां करीब 6 लाख मुर्गियां रखी जाती हैं। वहीं 5.5 करोड़ अंडों का उत्पादन होता है। इसके अलावा प्रशासन ने बताया कि 6.50 लाख से ज्यादा पक्षियों पर निगरानी रखी जा रही है। मुख्य पशु चिकित्सक अधिकारी डॉक्टर अनिल कंसल ने कहा है कि हर गांव में 15,000 जानवरों पर एक चिकित्सक रखा गया है और आम लोगों से कहा गया है कि अंडों को उबाल कर खाएं। वहीं डीवीओ ने बताया कि आम लोग यदि अंडे या मांस का सेवन करते हैं तो उबाल कर खाएं, उससे किसी भी तरह के नुकसान शरीर को नहीं होगा। साथ ही उन्होंने आदेश दिए हैं कि यदि किसी जवान पक्षी या पशु की मृत्यु हो जाती है तो तुरंत उसकी फोन करके जानकारी दी जाए और पूरी तरह से उस मृत पक्षी का प्रशिक्षण भी किया जाए।
ये जो वायरस है ये थर्मोलेबाइल वायरस है। इसकी 70 डिग्री टेम्परेचर पर कोई भी चीज़ अगर हम बॉईल करते हैं तो इसकी मौत हो जाती है। मेरा आपसे विनम्र अनुरोध है कि किसी भी प्रकार की अफवाह ना उड़ाएं कि अंडा खाने से या मांस खाने से ये बीमारी फैलती है। नहीं, ये बीमारी हर पशु के द्वारा उत्पादित फैलने वाली बीमारियों में से एक है। आप दूध को ही ले लें, दूध भी पशु का उत्पादन है। अगर आप उसको बॉईल करे बगैर रख लेंगे तो वो ख़राब हो जाएगा। अगर आप बिना बॉईल करी हुई चीज़ की मिठाई खाएंगे तो आपको डायसेंट्री होनी तय है। उसी प्रकार से इस वायरस से बचने के लिए अगर आपको अंडा खाना है या चिकन का मीट खाना है तो आपके लिए श्रेयकर होगा कि आप उनके उत्पादों को उबाल कर खाएं।
सहारनपुर में भी कोरोना काल में कई राज्यों में बर्ड फ्लू से पक्षियों की मौत के बाद प्रदेश सरकार के निर्देश पर जिले में भी इसे लेकर अलर्ट जारी कर दिया गया है। जिले की पांचों तहसील में पाँच सदस्यीय रैपिड एक्शन टीम का गठन हुआ है। ये टीमें तहसील क्षेत्र में संदिग्ध या मृत नजर आने वाले पक्षियों की निगरानी करेगी और इसकी रिपोर्ट विभाग के अलावा जिला और मंडल मुख्यालय को देंगी। जिले में मुख्य रूप से मुर्गियों, बतख, कबूतर और कौओं की अधिक निगरानी की जाएगी। जिले में सरकारी स्तर पर फिलहाल छप्पन मुर्गी फार्म हैं और एक हेचरी यानी चूजा फार्म है। इसके अलावा शहर में देहात तक छोटे बड़े स्तर के निजी पोल्ट्री फार्म हैं। इनमें मुर्गी, चूजे, बत्तख और कबूतर पाले जाते हैं। बर्ड फ्लू की आशंका को देखते हुए इनका भी सर्वे किया जाएगा।
जिले में तहसील सदर के अलावा देवबंद, रामपुर मनिहारन, बेहट और नकुड़ तहसील में रैपिड एक्शन टीम बनाई गई है। एक टीम में तहसील मुख्यालय के किसी वरिष्ठ अधिकारी के अलावा क्षेत्र के पशु चिकित्सा अधिकारी, पशुधन प्रसार अधिकारी और कर्मचारियों सहित पांच सदस्य शामिल होंगे। चलिए आपको बताते हैं कि आखिर क्या है bird flu. Bird flu avian influenza virus की वजह से होता है। राजस्थान, मध्य प्रदेश, झारखंड, हिमाचल प्रदेश में इस वायरस को लेकर पूर्व में अलर्ट जारी किया गया और अब यहां निगरानी बढ़ाई गई है। यह वायरस संक्रमित पक्षियों और इंसान दोनों में खतरनाक है। अभी तक राहत की बात यह है कि दिल्ली में बर्ड फ्लू ने दस्तक नहीं दी है। 2006 में यह बीमारी भारत में देखी गई थी। यूरिन और मल से फैलता है, डॉक्टर ने कहा। H5N1 strain सबसे ज्यादा कॉमन व खतरनाक वायरस है। कहां रखें सावधानी? संक्रमित पक्षियों से दूर रहें, खासकर मरे पक्षियों से। इससे खांसी, डायरिया, बुखार, नाक बहना, बेचैनी, मांसपेशियों में दर्द, गले में खराश जैसे लक्षण सामने आते हैं। यह बीमारी संक्रमित पक्षियों के मल, नाक के स्राव, मुंह की लार, आंखों से निकलने वाले पानी से लेकर सीधे संपर्क में आने से फैल सकता है। मुख्य पशु चिकित्सक अधिकारी डॉक्टर बी एस शर्मा कहते हैं कि यदि किसी क्षेत्र में बर्ड फ्लू से सामान्य या जंगली पक्षी मृत मिलते हैं तो उसे एक किलोमीटर के दायरे में विशेष सावधानी बरती जानी चाहिए। वैसे तो इंसानों में यह संक्रमण कम होता है, लेकिन संक्रमित होने पर 60% तक जिंदगी खतरे में पड़ जाती है। जिले में निगरानी टीमों को अलर्ट पर रखा गया है। फिलहाल इस रिपोर्ट में इतना ही। जुड़े रहिए News World India के साथ। धन्यवाद।